नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। कोर्ट रूम में छा गए आश्रम के भोपा स्वामी, वकील बन रवीना टंडन को दे रहे हैं टक्कर। OTT पर आते ही छा गई है फिल्म। अपनी पहचान बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वह मुकाम हासिल ही नहीं कर पा रहे थे। आखिरकार OTT पर आते ही उनकी किस्मत रातों रात चमक गई और उन्हीं में से एक हैं chandan roy सान्याल। इन दोनों उन्हें Disney+hot star की हालिया फिल्म पटना शुक्ला में देखा जा रहा है। इन दिनों सीधे OTT पर रिलीज हुई एक फिल्म की काफ़ी चर्चा हो रही है, जिसमें वेब सीरीज आश्रम के भोपा स्वामी यानी कि chandan roy सान्याल एक नए अवतार में नजर आ रहे हैं और इस फिल्म के जरिए वे एक बार फिर से OTT पर छा गए। बता दें कि Disney+hot star पर हाल ही में एक फिल्म रिलीज हुई है जिसका नाम है पटना शुक्ला। यह फिल्म OTT पर काफ़ी पसंद की जा रही है, जिसमें Bollywood की मशहूर अभिनेत्री रवीना टंडन लीड रोल में है। फिल्म में रवीना तन्वी शुक्ला नाम की एक वकील की भूमिका में है और कोर्ट रूम में नीलकंठ मिश्रा जो कि एक वकील है और उनके किरदार में chandan roy उनसे फाइट करते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी ओर यह फिल्म दिवंगत अभिनेता satish kaushik की आखिरी फिल्म है, इस वजह से भी यह फिल्म लोगों के दिलों में उतर गई है। फिल्म में satish kaushik एक जज की भूमिका में कमाल के लग रहे हैं। उन्होंने फिल्म में शानदार काम भी किया है। बता दें यह पूरी कहानी एक रिंकी कुमारी नाम की एक छात्रा पर बेस्ड है, जो तन्वी के पास ये शिकायत लेकर आती कि परीक्षा में उनके नंबरों के साथ छेड़छाड़ हुआ है और वह केस करना चाहती हैं। तन्वी उस लड़की के लिए फाइट करने को तैयार हो जाती है और इसी केस के दौरान तन्वी का सामना नीलकंठ से होता है। कोर्ट रूम में दलीलों के दौरान नीलकंठ यानी कि chandan roy अपने दमदार अभिनय से OTT पर खूब तारीफें बटोर रहे हैं। बता दें कि Disney+hot star पर यह फिल्म top ट्रेंड कर रही है और इस फिल्म में रवीना टंडन, chandan roy, satish kaushik के अलावा राजू खेर, मानव विज, अनुष्का कौशिक और जतिन गोस्वामी भी अहम किरदारों में नजर आ रहे हैं। chandan roy सान्याल को असली पहचान एमएक्स प्लेयर की वेब सीरीज आश्रम से मिली, जिसमें वो सेकंड लीड करते नजर आ रहे हैं। इसमें वे बॉबी देओल के राइट हैंड बने हुए हैं और अब तक इस सीरीज़ के तीन सीज़न आ चुके हैं और जल्द ही चौथे सीज़न आने की उम्मीद भी है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.